गणि मैया की महि मागाऊ सुनो रिभग तो ध्यानी लगाए माही सत्य ही माही सुन्दरे मां के हाथो ही स्ष्टी रचाए अती विशाली रूपे है मांका नाखुन में ब्रम्हानी समाई सत्य रज्य तम तीनो गोड़े मामे गणि माता में पाए जाए शर्फ्रिप्रथम सष्टी में माता ब्रम्हा विशिनूश्यू को बनाए इनके बात आने के देविता गणि माता ने दिये प्रगिटाए अती मनो हरी रूपे है मांका अती मनो हरी रूपे है निका जिसे देखे सुन्दरता लजाए सबते नागे तिर छत्री बेराजे नागे राज दिये छत्री लगाए तीने नेत्र है माता जी का तीजा खुले तो जग जल जाए हाथ कटारी चम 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 के जो दुस्ते मनी को मारे गिराए दूजे हाथ कुलती का पोधा जो तीरी हर की मनी को भाए अश्टी यंत्र पे मा की मूरते आता ने जित पे बैठी लगाए काली कराली माव किराले काली कराली माव किराली बर्यार पुर में पूजी जाए नेपाली देस की वारा जिला में बर्यार पुर में बसी है माई गढ़ी माता जिन लोगे है केहते रही भगितों पेक्रप बारिसाए जो भी गढ़ी मैया को पूजे मनों का मिना पूणे हो जाए देवियों की देवी महा देवी मेरी मात गढ़ी कहलाए अती प्रचीन कथा है माता सुनोर संतो ध्यान लगाए केसी पती बर्यार पुर में केसी पती बर्यार पुर में देती हूँ सभी बाती बताए माका भक्त भगिवानी चोधरी बर्यार पुर में जनिमा जाए पढ़ा तया लूमा का पुजारी जिसके घर गया चोरी समाई चोरी चोरी का सोरी सुनाया गई गाओं की जनिताया सभी ने आकर चोरी को पकड़ा मारो मारो सभी चिलाए पकड की चोरी को मारा निलागे चोरी गिरा है मुर्चा खाए भगवानी चोधरी लाखे बचाए अरे अरे ठेरो भायो ठेरो मैं कहता हूँ ठेरो अरे चोरी जैसी मामूली भात पर किसी को चांड से मारना भला कहां तक ठीक है अरे इसे बक्ष दो मेरे भायो इसके अपराद के लिए इसे चमा कर दो आखिर ये भी तो एक इनसान है भागे बाने चोधरी लाखे बचाएं फिर वे डोगी ना माने निपाएं मूर्चित चोरी को जानी सिमारे चोरी दिया है प्राणी गवाय सूची न पहुंची है थाना में दल बल लिया तरोग सजाएं पर्यार पुर गाओं में पहुंचा गाओं की जनता को पकड़ा जाएं चैसे ही जनता को पकड़ा गए भग्यवान चोधरी आएं गामिड चनता को छोड़वाएं सर पे लिए इलिजामी लगाएं खून केस में फसे चोधरी खूनी केस में फसे चोधिरी दिया दरोगाने पंधिवाई लेकाई उनी को थाने पोहचाई दिया हाथ हाथ कड़ी लगाई लाखे दरोगाने तच पूछा लेकिन चोधिरी नहीं बताई जूटे केस में खुद को फसाई दिया दरोगाने पंधिवाई खुद को वो अपिराधि बताई कारागार दिया पोहचाई नेपाल की राजधानी कट मांडू जह पारे नरक जेले के हिलाई जेले के अंदर कैद कर दिया जेले के अंदर कैद कर दिया हाथे हत करी दिया लगाए लाखे दरोगाने पूछा है अपिराधि खुद को बति लाए मा का भक्त चेले में पोहचा पूजा पाठ में समें बिताई कोनी सपाप है पूर्मी जन्मी का निरिया पिराधि हुकाटू सजाए निस दिन कोसी रहा अपिने को दुर दिन में दिन रहा पिताई गढ़ी माई को दया आ गई बुढिया कालिया भेसे बनाए बारह बजे रात में गढ़ी माई बारह बजे रात में गढ़ी माई जेली के अंदार गई समोय भगवान चोधिर के पासाई बोली परचे दो बतिलाए कहां है घर क्या नामि तुमारा दो सच सच मुझे को समझाए द्रामि मेरा भगवान चोधिरी घर बारियार पूरे है माई नेपाल देस करेहने वाला मेरा जिला बारा कहलाए खूणी केस में फसा हूं माता सर पेलिया इलिजा में लगाए डर गया हूं में तुमसे मता हे मा आप कौन है माता और आदी रात को इस काल कोठ्री में आप कैसे पहुची मुझे अपना परचाए दे मा अपना परचाए दे मा आखिर आप है कौन दर कया हूं में तुमसे मता अपना परचे दो पति लाएं जेली में ताला कड़ा है पहरा कैसे अंदर गई समाए मा बोली प्रसन हूं तुझ पैप अपना गाओ तो मुझे गुमाए मुझे से क्यों डरता है बेटा मैं हूँ तेरी बुड़ी माए हाथे हत कड़ी पाओ में बेडी पहरा कड़ा है गढ़ी माए एसे में कैसे गाओं ले चलूं तुझे रहा ना कोई उपाए हत कर पोली है गढ़ माता हत कर पोली है कर माता चोधेरी सुने लो ध्यारी लगाए खोले के बेडी तोडे के पहरा जेल से बाहर दूं पहुचाए फिर क्या तुझे लेके चलेगा अपने काओं को देगा गुमाए तब भगवान चोधेरी बोले माचरणों में ध्याने लगाए तुम हो मेरी माता लगती सेब करूगा गढ़ी माए खोई माँ मुझे मिल जाएंगी अहो भाग मेरा हो जाएंगी माता ले बचन सुना है गढ़ी माता ले बचन सुना है पुस्र कोलिया सीनी सी लगाए चारी कदम फिर पीछे हट गर लिया भयान के रूप बनाए प्रगट हो गई काली माता जिसको देखे काली डार जाए लाले नेत्र और लाले है जिभ्या खून से लथ पति दाते दिखाए सारा बदन पड़ा है काला रंगा कटारी खून से हाए भगवान चोधिरी बे होते हो गए होते के वपने दिये गवाए गढ़ी माँ परियार पुरवाद वच्स भगवान चोधिरी आखे खोलो और देखो मैं तुम्हारे सामने हूँ मैं तुम्हारे साथ चलूँगी तुम मुझे अपने गाउं ले चलो अहो भागे माता अहो भागे माता जो आपने मुझे जैसे तुछ भक्त पर ये असीम क्रपा की है चलिए माता आप मेरे साथ चलिए मगर ठहरो भक्त तुम्हारे साथ चलने से पहले मेरी एक शर्थ है यदि तुम पाँच वर्षों में मुझे पाँच बली दोगे तो ही मैं तुम्हारे साथ चलूँगी मुझे को गाओं में दोपो हुचाए मैं तो तेरे साथ चलूँगी कहके दिया हत कणी हटाए पाउं की पेडी को भी खोली पहरे दरों को दिया सुलाए भगिबानी चोधिरी की खुली जंजीरे दिया सरण में सीसे जुकाए जैसे ही जलने कुका है माता ने दिया सर की बताए पाच बर्स में पाच बली दो पाच बर्स में पाच बली दो फिर में साथ चलूँगी हाई चोधिरी जी तैयार हो गए गढ़ी माई को दीसी जुकाए पंच बली में क्या में चनाओं मुझे को कचू समझ नी आए कुरप कर के है गढ़ी मया अपने पुतरि कु दो बति लाए गढ़ी माई चोधिरी से बोली सुने ले चोधेरी ध्यानी लगाए पहला भैसा तू जासु वरे तीजे तुहंति का अंडा चणाए मुर्गी जंगीली मूस या खंती मुर्गी जंगीली मूस या खंती देना बली तो जो मिन जाए यही पाँच बाली में डूँगी तब तेरे संगी चलूँगी हाँ एक बात है और भी सुन ले देती हूं में बाती बताए तब तक बली तु नहीं चलाना जब तक दीपक ना जली जाए जैसे दीपक जली जाएगा बेसे ही दिन बली चलाए तैयार हो गया भगवान चोधिरी गढ़िमा को ले चल हर साए उच पहाड के उपर पहुचा उच पहाड के उपर पहुचा अंतार ध्यान हो गई है माई चिलाने लग भगवान चोधिरी कहा गई वो गढ़िमा आए गढ़िमा आए गढ़िमा आए मुझे दरसन देदो बेह बाले हो के पुका रती जाए गढ़िमा आगरी नहीं आई तो दूगा अपनी वली चढ़ाए गढ़िमा करंदान सुन चोधिका आखा से बाडी तिया कराए जहां से मैं आद्रशी हुई हूँ माते कहां अंतर ध्यान हो गई हो मा कहां अंतर ध्यान हो गई हो तुम्हारा भक्त तुम्हें पुकार रहा है माई अरे अपने लाल को अकेले छोड़ के कहां चली गई हो मा मुझे दर्शन दो दर्शन दो मा अगर तुमने मुझे दर्शन ना दिये तो मैं तेरे चर्णों की कसम मैं सुहम अपनी बली दे दूंगा तेरे दर्शन के लिए अब तो प्राणों को भी त्याग दूंगा वा मुझे दर्शन दो दर्शन दो माता दर्शन दो भक्त भगवान चौधरी मैं तो सदा तेरे साथ हूँ प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष जहां से मैं अद्रश्य हुई हूँ तुम वहा की माटी उठाकर अपनी पगड़ी में बांध लो और अपने गाउं तक ले चलो गाउं जाकर उस माटी से एक सुन्दर भवन बनाओ जहां पर स्वयम मैं तुम्हारी साथ हमेशा रहूंगी पगड़ी बांध की सिर्फे रखलो मिट्टी गउं में दो पहुचाए चोधिरी जी गणिमा से बोले मुझे ते और चला नहीं जाए हे गणिमा मुझे सकती दे दो मेरी पाओ हे चली नहीं पाए ना जाने मुझे क्या हो गया मुझे को तो कुछ समझी न आए अंगे अंगे पुल किस है मेरा सारा बदनी रहा थर राए सकती का तंचार कियामा चोधिरी को गई ताकति आए गड़ी मैया को साथ मिले करे गड़ी मैया को साथ मिले करेमा का भगते हैं चला हरिताई जिला मक्यवाने पूरे होते हुए गया से मेरी गाओं में आए जो की वारा जिला में पढ़ता नेपाले दे से अंदर कति हाए वही पे ब्रक्ष के नीचे बेठे ठक कर चूरे हो गए है हाई जहां पे वोई बिश्रा में किये हैं वहां भी गड़ी मा पूझी जाए पुना है वहां से जित्पुर पहुचे वहां भी दिया था कानी सताए विश्रा में किये हैं जित्पुर में वो दिये हैं मा का बात कराए वहां भी मा का बात हो गया जित्पुर में भी पूझी जाए जित्पुर से बारा गड़ी पहुचे जहां पार सुन्दारी नदी दिखाए नदी के तीर पे जागे बैठे बहां पार भी दिया बात कराए बारा गड़ी से कुछ दूर दच्छेड जिम्रोनी गड़ी गाओ कहाए जैसे ही चोधिर बाते पहुचे रगट हो गई है गड़ी माई चोधिर संग मधुरी गाओ पहुचे चोधिर संग मधरी गाओ पहुचे वह पे माम कट बासी कहाए कट बासी से बट यार पुरे पहुचे जिसका जिला बारा के हिलाए जो की निपाले देस में पढ़ता भगबानी चोधिरी का गाओ कहाए पर यार पुरे में बस गई माता बही पे दिया तिरी सूली धताए गड़ी माई चोधि से बोली तुनी भगिवानी तु ध्यानी लगाए यही पे में पूची जाऊंगे मेरा नामे गड़ी के हिलाए गड़ी माने मंदिर के बगल में गड़ी माने मंदिर के बगल में भब्य पोखे रादिया पराए इसमें जो इस नाने है करता उसके पापी सभी धोली जाए इस पोख्रे में साते इनारा जिसका जले के तूझे में जाए इस नाने करके लगे लोगे पूजी ने दिये है मंदिर भब बनाए अती मनो हर्मा का मंदिर जो देखे देखत रह जाए भगवान चोधिरी बने पुजारी मा गढ़ी का जो भगती कहा इन इस दिन मा की सेवा कर से भग्त भगवान चोधिरी ध्यान से सुनो जहां पर मेरा त्रिशूल लगा है वही मेरा स्थान बन गया है आज से मैं यही पर निवास करूँगी और मुझे गढ़ी माता के नाम से जाना जाएगा लिस दिन मा की सेवा करते पुजा पाठ में समें पिताएं जैसे ही कुछ दिन बीता है गाओं में गई बीबस्ती आएं किसी को लड़का नहीं होता था गाओं की लोगी कई घविराएं आप पहुचे चोधी के पास में अपना दुखेडा रही सुनाएं क्यों नहीं किसी को लड़का होता चोधीरी बाबा आपी पताएं केसी देवी उठा के लाएं किसी को पुत्री नहीं है पाएं भक्ते चोधीरी बहिबाले होतारे भक्ते चोधीरी बहिबाले होतारी गर्माता का धारी लगाएं दोसे लगा रह नगर के वासीं कैसी देवी लाएं उठाएं दोसे से मुक्ति करो हें माता क्यों कलंकि दिया माती लगाएं कैसे सभी को लड़का होगा गढ़ी मैया दो उपाएं बताएं गढ़ी मैया चोधीरी से बोली सुनो पात को ध्यानी लगाएं मेरी नजर की सामिन वस्ती किससे पुत्री नहीं हो पाएं मेरी नजर से धच्छिर्द सामे मेरी नजर से तछे सिता में तुमें दो अपनी पसिती बताए खुत हो जाएंगे नगार के बासी जाकार तो ये बाती बताए निर्धन भी धनिवाने हो जाए बाज़न गोदे में पुत्री खिलाए कोई कश्ट नहीं रह पाएगा बस्ती जो दल छेड बस्ती जाए यथा सीग्र प्रस्तार करो तुमें जाकार तो ये बाती बताए गढ़ी मैया का पचली सुने है दोड़ दोड़ गाओं में आए गाओं में आकर सभा लगाए जो देरी बाबा आखिर ये सब क्या हो रहा है हमारे गाओं में अरे ये कैसी देवी को आप ले आए कि इस गाओं में संतान ही नहीं हो रही है अरे अगर ऐसा रहा तो एक दिन हमारा गाउ पुत्रवीन संतानवीन हो जाएगा फुक्मरी चा रही है कुछाली को गई है हमारे इस गाउ की अरे आकिर कुछ तो पाए करें चौदरी बाबा ये कैसी विढम बना है मा अरे गाउं के लोग मुझ पर लांचन लगा रहे है कि कैसी देवी को ठालाए हो तेरी आन पर प्रस्थन बना है मा कुछ तो पाए करो भगवान चौधरी जाओ और जाकर सारे गाउं को सूचित करो कि जो बस्ती मेरी सामने है यदी वो बस्ती मेरी नजर की दक्षिन की ओर बन जावेगी तो नगर में ना तो कोई निर्धन होगा और ना ही पुत्रविहीन तथास तू गाओं में आकर सवा लगाए नगर बाति को निया बोले बाए चुट गए है जब नगर के बाति दिये चौधरी बाति बताए मंदिर से दच्छेड हो बस्ती माने दिया आते से सुनाए नजर के सामिन है मेरी बस्ती इससे पुत्री नहीं हो पाए बस्ती जैसे बसे की दच्छेड सभी लोग खुसे हाली हो जाए मंदिर के दच्छेड में बस्ती नगर के बाति दिये बताए जैसे ही बसी दच्छेड में बस्ती जिसे ही बसे दस छेड बसे नगर बास खुते हाले हो आए होने लगा सभी को लड़का कोई न कभी दूखी रह पाई टली विपती मां के कारण गणि मां की जेकारी सुनाए भक्ति मां के भगवानी चोधरी सक्ती गए से मां से पाई जब वीबे कभी बाहर जाते उनका भोजन निकाला जाए जैसे ही घर में निकलता भोजन मां देती उने तक पहुचाए अपने आप पेट भर जाता अपने आप पेट भर जाता भोजन भी आदश्टी हो जाए गढ़ी माईया चोधरी का भोजन देती थी उने तक पहुचाए चोधरी के घर पहुच थी आई सभी का भोजन रही पनाए चोधरी का भोजन है निकाला गर में दूधे भी रख दिया हाई चोधरी जी बाहर में गए थे माने भोजन दिया पहुचाए गर में दूधे ने मोहों जलाया गरदन सीना दिया जलाए असमे घटी अनोखी घटना मैं तुझे श्राब देताओ कि आज के बाद माता गड़ी के मंदिर में बहु नहीं जाएगी और यदि भूल से भी मंदिर गई तो चीवन पर पुत्र विहीन रहेगी असमाई घटी अनोखी घटना चोधिर जी गए क्रोधे में आए क्रोधे के मारे शापि दे दिये बहु ना मंदिर में आपाए बहु जो मंदिर में आएगी तो वो कुत्री हीन हो जाए जलन होनी लगी चोधिर जी को चोधिर त्राही मामी चिलाए घर ये ध्यान है गड़ी माका सूझी रहा ना कोई उपाए मानी जलन कुतांति किया है तामी ने आग करी रही मुतिकाई चोधिरी के दिये शापि के कारण चोधिरी के दिये शापि के कारण चोधिरी की बहु गई घपिराए चोधिरी जी के पासे में आई पोली शरण में सीसे जुकाई अन जाने अपिराधे हो गया मेरी चुकी छमा हो जाए तब चोधिरी जी बोली बहु से मेरा शापि भी भल ना जाए गोधि के मारी शापि दे दिया इसको नहीं सकता लोटाए गड़ी माता का ध्यानी धरो तुमें खोजिन निकाले कोई उपाई जैसे हिमा का ध्यानी धरे है अखिर मेरा कौन सा अपराध था सिसुर जी मेने जो भी किया अंजाने में किया अज्यानता में किया है सिसुर जी यदि मेरा अपराध ख्यामा योग है तो मुझे ख्यामा कर दीजिए मज से भूलोई मुझे ख्यामा कर दीजिए बहु जो बात जुबान से निकल गई वह फ्यरत नहीं जाएगी मैस में कुछ नहीं कर सकता अरे अब तो श्राब से मुक्ति तुम्हे गड़ी माता ही दिला सकती है जाओ जा कर उन्हीं का ध्यान लगाओ कोई न कोई उपाए गड़ी माता जरूर निकालेंगी जेसे ही मा का ध्यानी धरी है आकाश बाड़ी कई सुनाए मुख पूजा होगी पाचे बर्ष में एक माह तक चले गिहाए एक माह में तीन दीन ही बहुतो मंदेर में आपाए पंची मित्रष्टी सत्मिसिती को आकर देना दीप जनाए तीन दीन तक पूजा करना धेना कभी तु मंदेर आए छूटी दिया माने पूजा का गड़ी मा की जैकारी सुनाए पाचे बर्ष में तीन दीन ही पाचे बर्ष में तीन दीन ही चोधिर की बहु मंदेर जाए पूढा हुआ भगवान चोधिरी पूजा पाठ में समे बिताए गड़ी माता ने मन में बिचारा इसे दूपरा मिधा में पहुचाए एसा सोचिक गड़ी माता ने चोधिरी को लिया पासिट बुलाए पासिट बुला करके मा बोली चोधिरी चलवरा मण की आ जाए गड़ी मा के संग लगे घूमिने खुसी की कोई सीमा ना चारों तरभ का ब्रमण किये हैं चारों तरभ का ब्रमण किये हैं ब्रमिस्तानी गया नियराय जैसे ही कुछ दूरी चले हैं चोधिर से बोली गढ़ी माई बस चलो तुम आगे आगे मैं तेरे पीछे रही हुआए चोधिरी चला है आगे आगे पीछ से मैया चलती जाए तिर पे हाथी रखी चोधिरी के घटी अनोखी घटी नाहाए फटने लगे गई धर सी माता चोधिरी अंदर गई समाए भक्ति को माने किया हलो किते भक्ति को माने किया हलो किते परमिधा में को तिया पहुचाए घर के लोगों को चुनता नहीं थी चोधिरी जी क्यों घर नहीं आए नगर पासी पहुचे मंदिर में कहीं न चोधिरी रहे दिखाए साफी सफाई भी नहीं हुआ था जो कात्यों सब पढ़ा था नीपा पोती नहीं हुआ था सब को चिनता गई समाए नहीं दिखे ते भगवानी चोधिरी घर के शदशी गई घबिराई सोचे पढ़ा पूरे परिवार में सोचे पढ़ा पूरे परिवार में गई सोखे की लहरी समाई इधर उधर समी लगे खोजिने भगवानी चोधिरी नजरे ना आए महिपाली चोधिरी शपने में देखे भगवानी चोधिरी रहे बताए ब्रह्मे बाबा के उस्तर दिशा में एक पीपली का ब्रक्षे है आए वही पे मेने इंडिया समाधी दो सब को ये बात बताए लड़के की जट अपने घर की देना मेरे तिर पिचड़ा इस सरीहन धानी का भोगी लगाना पुत्र महिपाल मैंने ब्रह्म बाबा के उत्तर दिशा में समाधी ले ली है अर्थात जो भी भक्त मा गड़ी के दरवार में सरीहन की धान का भोग और खंसी की बली चढ़ाएगा और सुभैशा माई के मंदिर दीपक जलाएगा उसकी सारी मनो कामना अवश्य पूरी होगी सरिहन धानि का भोग लगाना खंसी का देना पली चड़ाए कड़ि मैया का पूजन करना सुभाई सामी को मंदिर जाए सुभाई को दीपक सामी को दीपक देना तू मंदिर में जलाए निस दिन मा की शेवा करना भगवान चोधेरी रह समझाए सुन महिपाल भोर में जाकर ब्रक्ष के नीचे तू रुक जाए वहाँ है पध चिन्हों की निशानी मा की मिट्टी लेना उठाए पध चिन्हों की मिट्टी उठा कर पध चिन्हों की मिट्टी उठा कर उतका लेना मरुक बनाए वह पर मेरी पूजा करना देना समाधी भी बनवाए महिपाल चोधिर जागे भोर में पध चिन्हों की मिट्टी उठा कर दिये है उसका मरुक बनाए पूजा पाठी लगे है करने नंगरिबासी को लिया पुलाए महिपाल सपने की घड़िना नंगरिबासी को दिया बताए खुस होकर सभी किये है पूजाने खुस होकर सभी किये है पूजाने उनकी समाधि पनाए भगवान चोधिर का भी पूजा सभी भगत करते हरसाई मा मंदिर के चार सिपाही जो की छेतर पाल के हिलाए जंगी छाटू गंगा मोती इन चारोग भी पूजा जाए ये भगतों की रक्षा करते जो मा के पूजन को आए तरह तरह का भेसे बदलते जब जो जी चाहे बाने जाए कभी कुटा कभी बच्चा बने के कभी कुटा कभी बच्चा बने के मदद विभगतों को पहुचाए अंधेरे में डर की लोग जब गढ़ी माता का ध्याने लगाए तभी सिपाही प्रगटे हो जाते भगतों का भय देते मिटाए रख्वाली करते है छेत्र का इसी से छेत्र बाल के हिलाए कभी अनिष्टी न होने देते बहुत इसी लोग इह देखे हाए विस से बदल कर गूमिते रहते निगिरानी में समय बिताए मंदेर तक पहुचाते भक्त को मंदेर तक पहुचाते भक्त को मदद शदा करते है आए पका हुआ मछली मंदेरा भुंजो छेत्र बालों कोश्टा भी चड़ाए जो भी चड़ावा नहीं चड़ाता मा उस सपिना देती दिखाए मेरा सिपाही भूखा हुआ है उसको तुम्हे दो चड़ावा चड़ाई जैसे ही सपिना आता है देते लोग चड़ावा चड़ाई जो भी इनको चड़ावा चड़ाता मनो का मिना फूणे हो जाए बड़े तयालू मा किस सिपाहे बड़ी दया लूमा कि सिपाही बरियुपिकार ही करते जाए कैसे कब हो मा की पूजा कार किरम विधी रही बताए से मेरी ग्राव से पूरो हित गो धामी पुजारी लेते बुलाए धामी पुजारी जी के घर से पूजा की सुरुआत की जाए अगहन सूधी पंची मिती थी गड़ी मा का सीवानी बदाए जैसे ही सीवानी बंधा था बेहनों का आगमन हो जाए माताजी की साथ बेहन है माताजी की साथ बेहन है साथों को रही नामी बताए पहली संसारी दूसरी जोलाही तीसीरी मा गर बाला कहाए चोथी मा रमिना का मिना है पांच भी समेमाई है हाए छटवी खोद है गड़ी मया साथ बी मा मनों का मिना कहाए जैसे ही सीवानी बंधाता माता ने दिया नियमी बनाए गाउं के बहुए या बेटी हो गाउं छोड़ना बाहर जाए एक माहे तक गाउं में रहती एक माहे तक गाउं में रहती गाउं से भिक छाना में लिपाए मुख्य पुजारी जी के घर से पूजा की सुरुआत की जाए आगान में पूजा करवाके जाते ब्रह्म्हे इस्थाने पे आए ब्रह्म्हे इस्थाने पे खीरे बना गर गढ़ी मईया को चड़ाया जाए गढ़ी मईया को खीरी चड़ा कर उसका तब को प्रसादी बटाए जैसे ही प्रसादी बटाता जैसे ही प्रसादी बटाता जमत कोरी वोता दिखिडाए जैसे ही लोग चड़ाती चड़ावा अपने आप बत्ती जल जाए जैसे ही बत्ती जलती है बली का कारी प्रलंबे हो जाए जब तक बत्ती जलती रहती तब तक बली चड़ाया जाए जैसे ही बत्ती बुझती है बली का कारी बंदे हो जाए प्रतिक साले के अगने माह में एक खस्ती को छोड़ा जाए संसारी माई के नाम से पंसारी माई के नाम इसे छूटे ता पंच वेबर से वो जाताय आए उसकी भी बली चड़ जाती है ऐसी बात पुझारी बताए मा मंदिर की होती परिक्रिमा भक्त गण सभी करते आए जो भक्त नहीं करते परिक्रिमा उनकी पूझा निस फल जाए जो करता है मा की परिक्रिमा दर्सन का भले उसे मिल जाए अगे हने माह की पूणी मत थिको पूझा विसर जन की आजाए पालिकी में हो मा की बिदाए पालिकी में हो मा के विदाईनों के विदाउ करते सेरी नाए अन्ति में मुरिगा छोड़ा जाता जिसका पता नहीं चले पाए मुरिगा अलोपित हो जाता है किसी को मुरिगा नजरी नाए जो इस कथानी को गलते मानी ता माता देती परेणा में दिखाए जो गढ़ी मा का पूजन करता मनों का मिना पूण हो जाए अभिष्ट फल की प्राप्ती होती उसके कश्त दूर हो जाए विश्पि में बिख्या थे ये माता विश्पि में बिख्या थे ये माता जिनकी लीडा बलनीन जाए पुत्र हीन को लड़का होता निर्धन भी धनिवानी हो जाए जो मनत माता से मानिता उसके कार पूण हो जाए मनत मानि के मुख्य पुजा पे जो भी चढ़ावा चढ़ा न पाए अग्हनिया फिर फागुन में वो पूजारी के घर में चढ़ावा चढ़ाए जो भी इस गाथा को सुनिता उसकी मनोरत पूड़े हो जाए संजतिवारी लिखे है गाथा गढ़ी माचों के छामा हो जाए दया करो मापारस जीपर शद्धात दरबन सीच जुकाए लिए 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 बाता में जाए